ज्यान मंत्र वोम रेमेडीज में आप सबी लों का स्वागत है और आज मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि नवमी को कन्या पूजन कैसे करें नवरात पर्व के नौवे दिन कन्या पूजन और उन्हें घर बुलाकर भोजन कराने का विधान है कन्याओं को नौदेवी स्वरूप मानकर इनका स्वागत किया जाता है माना जाता है कि इन कन्याओं को देवियों की तरह आदर सत्कार और भोजन कराने सिमा दुर्गा प्रसन हो जाती है और अपने भक्तों को सुख सम्डिद्धिका वर्दान दे जाती है इस बार नवमी का जो पर्व है वह 25 मार्च 2018 को किया जाएगा तो चलिए जानते हैं कन्या पुजन विधी के बारे में जिन कन्याओं को आपको भोजन पर खाने के लिए बुलाना है उन्हें एक दिन पहले ही न्योता दे दें ध्यान रहे कि जो कन्याओं की उम्र है वह 2 से 10 वर्ष तक ही होनी चाहिए और इनकी संख्या कम से कम 9 तो होनी ही चाहिए यदि 9 से जादा कन्या भोजन पर आ रही है तो भी कोई आपतीन नहीं है कन्याओं की साथ साथ ही आपको एक छोटे लड़के को भी आप बुलाएं जिसे लांगुरिया भी कहा जाता है उसके पश्चाथ सभी को घर में बुलाकर आराम दायक और स्वक्ष जग बिठाकर इन सभी के पैरों को बारी-बारी से दूद से भरे हुए थालिया थाली में रखकर अपने हाथों से उनके पैर दोने चाहिए और पैर छुकर आशीश भी लेना चाहिए उसके बाद पैरों पर अक्षत, फूल और कुमकुम लगाना चाहिए फिर उनके माथे पे कुमकुम से तिलक लगाएं और कलाई पर मौली बान दें फिर माभगवती का ध्यान करके इन देवी रूपी कन्याओं को खीर, पूड़ी, हल्वा, चैने की सबजी आदि का भोजन कराएं बोजन के बाद कन्याओं को अपने सामर्थ के अनुसार दक्षणा दें, उपहार दें और उनके पुनह पैर चुकर आशिश लें और उन्हें विदा करा दें उनके प्रस्थान के बाद आप स्वेंभी प्रसाद खालें और अपने घर के सदस्यों में वित्रित कर दें तो ये थी जानकारी कि कैसे आप नव्मी के दिन कन्या पूजन करेंगे अभी के लिए बस इतना ही अगर आपके कोई भी सुझाव या सवाल हैं तो हमें जरूर लिखें और हमारा चैनल ग्यान मंत्रा होम रेमेडीज सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें धन्यवाद